तो दोस्तों आज देखा जाए तो वन प्लस की तरफ से एक स्पेशल न्यूज़ निकल के आई। वेल वो ये है कि OnePlus 8 Pro का जो कैमरा है ना वो प्लास्टिक के आर पार देख सकता है, यानी कुछ स्पेशल टाइप की प्लास्टिक होती है जिसके वो आर पार की जो रेज होती है उनको कैप्चर कर सकता है। अब पीछे कहानी ये है कि एग्जैक्टली OnePlus 8 Pro में एक फोर्थ कैमरा दे रखा है जो कि है Colour Filter Lense के साथ, यानी कि फाइव मेगापिक्सल का इमेज सेंसर है जो कि आयर लाइट को कैप्चर करता है अलग अलग चीज़ों के लिए। अब उसका जो यूज़ ये है कि एक स्पेशल Colour फिल्टर का यूज़ लगा के ये पता चलता है कि वो जो इमेजेस लेता है ना वो आपको अगर कंपोनेंट्स देखने किसी भी प्लास्टिक ऑब्जेक्ट के पीछे या तो वो आपको देखने को मिल सकते हैं। वेल हर जितने भी प्लास्टिक ऑब्जेक्ट होते हैं उसको कैप्चर नहीं कर सकता, लेकिन ज़्यादातर जगह जैसे कि किसी रिमोट हो गया या फिर कोई स्पीकर हो गया तो उसके अंदर के जो इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं ना वो देखने को मिल जाते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। वैसे देखा जाए तो वन प्लस ने ऐसा कुछ क्लेम नहीं किया और उसकी तरफ से ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है कि वन प्लस का जो फोन है वो इसमें ये फीचर दिया गया और वो ये सारी चीज़ें कर सकता है। इवन लोग का तो ये भी कहना अगर ये प्लास्टिक के पीछे देख सकता है ना तो ये जो फैब्रिक होते हैं ना, यानी कि जो कपड़े होते हैं उनके आर पार भी देख सकता है, ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। तो यहाँ पे देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। अब इसका प्राइवेसी से भी इशू रिलेटेड हो जाता है और एक क्रीप मोड जो चीज़ होती है ना वो भी आ जाती है सामने। और ऐसा सिर्फ वो इसलिए कर पा रहा है क्योंकि जो Colour Filter Lense है ना वो आईआर लाइट्स को सेंस कर सकता है और उनको रिकॉर्ड कर सकता है और उसके बाद आपको वो इमेजेस देखने को मिलती है। तो देखा जाए तो अभी इसके बारे में कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है। अभी OnePlus 8 Pro उसकी सेल्स अभी स्टार्ट होने वाली है कुछ ही दिनों में, तो वो आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अभी तक OnePlus 8 और 8 Pro की सेल्स स्टार्ट होती हुई इंडिया में नहीं है, तो अभी तक हम इसे जो इंडियन यूनिट होती है उसमें अभी हम टेस्ट नहीं कर सकते। लेकिन ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर होगा और देखना हो क्या इस फीचर को क्या जो वन प्लस है वो सॉफ्टवेयर से कुछ डिसेबल कर सकती है कि नहीं कर सकती, क्योंकि देखा जाए तो अगर Colour Filter Lense को डिसेबल करना है ना तो जो फोर्थ कैमरा है ना वो कंप्लीटली यूजलेस हो जाएगा। ये बात भी नोटिस करने वाली है। खैर ये बात हो जाती है। इसके बाद बात करें अगर आप गूगल को कैमरा के लिए जानते हो ना, यानी Google Camera, तो Google Camera को डेवलपमेंट करने में जिस इंसान का सबसे बड़ा हाथ था ना वो था मार्क लेवॉय, और उन्होंने क्या किया कि अभी रिसेंटली गूगल छोड़ दिया। अब इसका मेन रीज़न ये है कि उसकी पिक्सल 4 इसका रीज़न है, यानी कि पिक्सल 4 जब उन्होंने निकाला ना तो उसकी सेल्स इतनी नहीं हुई। एक रिपोर्ट ये कहती है कि जो पिक्सल 4 है ना वो अभी तक सिर्फ 2 मिलियन यूनिट से उसकी ग्लोबली बिकी है, यानी कि सिर्फ 20 लाख फ़ोन से बिके हैं। और पिक्सल 4 की जितनी सेल्स होनी चाहिए थी ना उससे गूगल सेटिस्फाई नहीं है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंटरनल चेंजेस कर रही है। और इसमें से एक इंसान जो कंपनी से अलग हो गया, जिसके कारण हमें computational photography, H D R plus portrait images single camera से और जो नाइट साइड फोटोग्राफी होती है ना वो सारी चीज़ें देखने को मिली जिस इंसान के कारण, वो अब गूगल में नहीं है। तो अब देखने वाली बात ये होगी क्या फ्यूचर में जो गूगल के जो दूसरे प्रोडक्ट्स होंगे, जो दूसरे फ़ोन्स में जो कैमरा की टेक्नोलॉजी होगी, क्या वो वैसी ही होगी या उसमें हमें कोई चीज़ देखने को मिलेगी।
देखते हैं। और हो सकता है कि आने वाले समय जो मार्क लेवॉय कंप्यूटेशन फोटोग्राफी से कुछ और ऐसे काम करे कि हमें दूसरी कंपनीज के फ़ोन्स में और ज़्यादा अच्छा कैमरास देखने को मिले, ये भी काफ़ी बढ़िया बात होगी। इसके बाद बात करें तो ओप्पो की जो फाइंड X2 series होती है ना वो इंडिया में लॉन्च हो सकती है और हो सकता है इस फ़ोन का जो लॉन्च है ना वो अगले हफ्ते, यानी कि OPPO Find X2 और OPPO Find X2 Pro, ये दोनों ऐसे फ़ोन इंडिया में आने वाले हैं। और ख़ास बात बताना चाहता हूँ, ये दोनों ही फ़ोन की कीमत है ना बहुत ज़्यादा होने वाली है। आप मान के रखिए कि पचास हज़ार होगी और साठ सत्तर तो X2 Pro की होगी। सस्ते फ़ोन्स होने नहीं वाले, काफ़ी ज़्यादा महंगे फ़ोन्स होंगे। OnePlus 8 Pro का बड़ा भाई कह सकते हो उसे, क्योंकि OnePlus 8 Pro के अंदर क्या किया उन्होंने, कुछ ज़्यादा फीचर डाल के Find X2 Pro को बना दिया, या फिर ये भी कह सकते हैं कि Find X2 Pro में से कुछ फीचर्स निकाल के उन्होंने OnePlus 8 Pro को बना दिया। दोनों काफ़ी ज़्यादा मिलते जुलते काफ़ी सिमिलर फ़ोन्स है, इवन के मॉडल नंबर में भी काफ़ी बड़ी सिमिलैरिटी आती है। लेकिन आप मान के रख सकते हैं कि OnePlus 8 Pro का बड़ा भाई OPPO Find X2 Pro आ रहा है, लेकिन उसमें ऑक्सीजन OS नहीं होगा, उसमें Color OS आपको देखने को मिलेगा। इसी के बाद बात करें तो जो Realme है ना उसका 43 इंच का जो टीवी है ना वो पकड़ा गया, यानी कि गोडाउन की फोटो देखने को मिली है, वहाँ पे देख के मिलता है कि Realme के टीवी जो बॉक्स में है वो कंप्लीटली पैक्ड है और वहाँ पे हमें 43 इंच का स्क्रीन साइज देखने को मिल रहा है। और एक और बात पता चल गई कि Realme के टीवी के ऊपर नेटफ्लिक्स का लोगो है, तो नेटफ्लिक्स सपोर्ट करेंगे और ये एंड्रॉइड टीवी होने वाले हैं। वेल, एक रिपोर्ट तो ये भी पता चला था कि कंपनी है चीकू, उसके जो ब्रांडेड स्मार्टफोन्स हैं, मतलब कि ब्रांडेड जो टीवीज़ होते हैं स्मार्ट टीवीज़, उनको रीब्रांड करके इंडिया में ला रहा है, यानी कि मैन्युफैक्चर Realme टीवीज़ का कोई और है और उसको जो है ना वो रीब्रांड करके Realme TV India में लाया जा रहा है। कुछ ऐसी हमें बात देखने को मिली है। आगे चल के देखते क्या रहता है। लेकिन Realme TV का लीक अगर अभी आ रहा है ना तो आप मान सकते हैं कि इसका जो लॉन्च है ना बिल्कुल नज़दीक है, मतलब गोडाउन अगर Realme के टीवी से भरा हुआ है तो बहुत ही जल्दी Realme का टीवी आने वाला है। और इसी के साथ ही माधव जी ने जो आज है ना वो Realme की जो स्मार्ट वॉच आने वाली है ना उसे भी टीज कर दिया और देख के पता चलता है कि बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है और इसके साथ ही काफ़ी ज़्यादा अलग अलग सिस्टम लॉन्च हो सकते हैं, यानी कि जो Realme है ना मई एंड या जून के फर्स्ट वीक में आपको अलग अलग प्रोडक्ट्स लॉन्च करते हुए देखने को मिल सकती है, इंक्लूडिंग स्मार्ट वॉच हो गई, इंक्लूडिंग टीवी हो गया, इंक्लूडिंग Realme X3 और X3 super zoom. आप मान के रख सकते हैं और भी काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स आने वाले Realme की तरफ से। देखते हैं आगे कहानी क्या रहती है। इसके बाद ही जो Xiaomi है ना वो भी हो सकता है अपना RedmiBook लॉन्च कर दे। वेल, कुछ नए Redmi Books के बारे में खबर आ रही है और पता चला है कि ये जो Redmi Books है ना ये लॉन्च तो होंगे अभी चाइना के अंदर, जो कि होंगे 13 इंच, 14 इंच और 16 इंच के साइज में, लेकिन हो सकता है इनका जो लॉन्च है वो इंडिया में भी हो जाए। कहा जा रहा है कि जो सबसे छोटा सबसे सस्ता RedmiBook 13 होगा ना वो शायद सबसे पहले आपको इंडिया में देखने को मिल जाए। कहा जा रहा है कि जून या जुलाई तक आपको ये चीज़ कंफर्म में देखने को मिलेगी और जो RedmiBook है ना उसकी एंट्री इंडिया में होने वाली है।
इवन थर्टीन इंच का साइज़ ही हो सकता है। और इंडिया में जो RedmiBook आएगा ना, आपके हिसाब से, मतलब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, पच्चीस तीस हज़ार रुपये उसकी कीमत हो सकती है। काफ़ी बढ़िया बात होगी, आप देखते रहना और काफ़ी इंटरेस्टिंग बात होगी। इसी के बाद ही बात करें तो जो Honor X10 है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि जो कि सबसे सस्ता 5G phone होगा, तो उसके बारे में Specifications वगैरह सामने आ गई हैं। पता लग गया कि ये भी पॉपअप कैमरे वाला फ़ोन होगा, जैसा आपको Huawei का Y9s और Honor का 9X Pro देखने को मिला, ठीक वैसा ही LCD display होगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा। लेकिन जो LCD display है ना, उसके अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज के refresh rate, full HD plus की स्क्रीन देखने को मिलेगी। साथ ही साथ इसमें सोनी का नया IMX six hundred Y camera sensor देखने को मिलेगा, यानी कि 40 मेगापिक्सल का इमेज सेंसर है, 1.8 का अपर्चर है, फिर 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस और 2 मेगापिक्सल का शायद पोर्ट्रेट इमेज लेंस होगा या फिर मैक्रो लेंस होगा। इसी के साथ ही Kirin 820 5G processor आपको देखने को मिलेगा और साथ ही साथ 4300 mAh की बैटरी, 22.5 वाट की fast charging, IP five X rated होगा, ब्लूटूथ 5.1 होगा, मैजिक UI 3.1.1 देखने को मिलेगा। और हो सकता है इस फोन में आपको Huawei की ऐप गैलरी देखने को मिले, कोई प्ले स्टोर देखने को ना मिले। काफ़ी एक्साइटिंग फ़ोन है ऑनर का X10 Pro, और सिर्फ इसलिए एक्साइटेड है इस फ़ोन के लिए क्योंकि अभी जो फ़ोन है चाइना में लॉन्च होगा, लेकिन ये जो फ़ोन है बहुत ही जल्दी इंडिया में आएगा। और जो Honor X10 Pro smartphone होगा ना, इसकी खास बात ये रहेगी कि ये जो फ़ोन है ना, इंडिया में सबसे सस्ता 5G phone बन के आ सकता है। और उम्मीद ऐसी की जा रही है कि ये फ़ोन की जो कीमत है वो बीस हज़ार से कम होगा, और बीस हज़ार से कम में अगर हमें 5G phone देखने को मिल गया तो क्या बात हो जाती है। और इसके बाद Jio Fiber से रिलेटेड ये न्यूज़ आई है कि Jio Fiber जो है ना, उसकी जो सब्सक्रिप्शन जो ग्रोथ थी ना, वो अब स्टैगनेंट हो गई थी और अब उसमें डिक्रीमेंट देखने को मिला, यानी कि उसके जो सब्सक्राइबर जो मैक्सिमम देखे गए थे वो 8.6 लाख देखे गए थे, लेकिन पिछले कुछ महीनों में उसमें से बीस हज़ार ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने छोड़ दिया और अभी 8.4 लाख है। यानी कि जो Jio Fiber धीरे धीरे ऊपर जा रही थी ना, अब वो धीरे धीरे नीचे आने लगी है। मेरे को लगता है कि उनके प्लान्स वगैरह को इंप्रूव करना चाहिए तो शायद उनके सब्सक्राइबर वगैरह तेज़ी से बढ़े, लेकिन 8.6 लाख से वो 8.4 लाख पर गए। एक एवरेज बताऊं तो एयरटेल के इस समय है 24.3 लाख सब्सक्राइबर्स और जो सबसे ज़्यादा है ना ब्रॉडबैंड के अंदर वो है BSNL के। मेरे को लगता है कि जियो कर सकता है, लेकिन जियो को अपने प्लान्स वगैरह थोड़े ठीक करने पड़ेंगे। अगर जियो के अगर प्लान्स वगैरह थोड़े ठीक हो गए ना, फिर मेरे को लगता है कि जियो के और ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ सकते हैं। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है। और इसके बाद फाइनल न्यूज़ ये है कि जो विंडोज़ है ना, उसका आपको 32 बिट और 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता था, लेकिन 32 बिट है ना धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा पुरानी टेक्नोलॉजी होते हुए जा रही है। और अब माइक्रोसॉफ्ट ऐसा कर रही है कि 32 बिट का जो Windows 10 होगा ना अपकमिंग, उसको रिमूव कर देगी और आने वाले समय में जितने भी नए अपडेट और नया Windows 10 का जो भी नया लेटेस्ट अपडेट या लेटेस्ट वर्जन आएगा ना, वो सिर्फ 64 बिट आर्किटेक्चर को ही सपोर्ट करेगा। वो 32 बिट का जो Windows 10 रिलीज करते थे ना, वो नहीं करेंगे, क्योंकि Windows 10 32 बिट के साथ मतलब प्रॉब्लम ये रहती है कि 32 बिट का कोई भी OS होता है ना, वो सिर्फ फोर जी बी रैम तक को सपोर्ट कर सकता है। और अब क्या हो रहा है कि एप्लीकेशन का साइज़ बड़ा हो रहा है, सॉफ्टवेयर का साइज़ बड़ा हो रहा है, OS का साइज़ डेवलप ज़्यादा हो रहा है और फोर जी बी से ज़्यादा रैम अगर यूज़ कर रही हो तो 64 बिट बनाना पड़ेगा।
इसलिए 32 बिट को अभी डिच कर रहे हैं और धीरे धीरे आप 64 बिट के ऊपर मूव कर रहे हैं। देखते हैं आगे कहानी क्या रहती है। लेकिन ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है और जो पीसी वर्ल्ड में ना एक काफ़ी लंबे समय बाद एक काफ़ी बड़ा स्विच देखने को मिला, काफ़ी इंटरेस्टिंग बात हो जाती है। चलिए अब बात करते हैं आप लोग कुछ कमेंट के बारे में। तो आज का कमेंट ये है कि यूट्यूब को रिप्लेस में कोई ऐप है ऑनर के अंदर। वेल, आप हुआवे का जो ऐप गैलरी उसकी बात कर रहे हो और ऐप गैलरी के अंदर एक्चुअली यूट्यूब तो नहीं है, लेकिन मैंने इतना सुना है कि उसके अंदर आप यूट्यूब को साइड लोड कर सकते हैं, शायद उसमें साइन वगैरह नहीं कर सकते, लेकिन यूट्यूब को साइड लोड करके उसमें वीडियोज़ वगैरह देख सकते हैं। एक बार इसका जो फ़ोन है ना हमारे हाथ में आ जाने दो, जनता के हाथ में आ जाने दो, तब हम एग्जैक्टली अच्छे तरीके से बता पाएंगे कि यूट्यूब इसके अंदर है या नहीं है, और इसके पीछे की पूरी कहानी है। और यूट्यूब और जो गूगल की जो सर्विसेज होती हैं उन्हें हम अलग से डाल सकते हैं, यानी कि यूट्यूब को तो आपने डाल दिया, लेकिन यूट्यूब के अंदर साइन इन वगैरह जो गूगल अकाउंट के थ्रू होता है ना वो किस तरीके का होगा वो भी देखने वाली बात है। वैसे जो यूट्यूब होता है ना उसे साइड लोड किया जा सकता है, तो आप मान के रखिए। तो दोस्तों आज का शो बस इतना ही। अगर वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर अगर आपका ऐसी कोई कमेंट है तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला, वहाँ पूछ सकते हैं। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ ना इस वीडियो के अंदर। Good bye.